है। दूसरा, हमें इस बात पे फोकस करना है कि हमने अभी तक क्या अचीव किया है। मैं फिर बोल रहा हूँ, हम सबके पास अचीवमेंट है, हम सबके पास जो है जीवन में अच्छे समय हैं जब हमने लिए हैं, उनको याद करिए, क्योंकि वो हमें पॉजिटिविटी देते हैं। जो अब अच्छा और खराब तो हर व्यक्ति के साथ है, बड़े-बड़े सितारों के साथ है, बड़े-बड़े फिल्म स्टार के साथ है, बड़े-बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ है, है ना। टाटा जी ने जब नैनो शुरू करी तो देखिए कितने हजार करोड़ का उन्होंने नुकसान किया अपना, मगर this goes with everyone. Tendulkar हो, अमिताभ बच्चन हो, तो हम और आप तो नेताओं को देख लीजिए, उनके जीवन में कितना अप एंड डाउन रहता है, तो हम और आप तो क्या चीज है। या उसके बाद अगर हम मेहनत भी कर रहे हैं मगर रिजल्ट नहीं आ रहे हैं, तो हमें देखना कि मेरी स्ट्रैटेजी और एक्शन प्लान क्या है, क्या मेरी कोई स्ट्रैटेजी है क्या। जैसे मैं पीछे रिव्यू कर रहा था तो मेरा तो सिंपल सा मानना है जो मैं बार-बार बोलता हूँ, अगर आप फुल टाइम काम कर रहे हैं, आपको महीने में कम से कम पंद्रह से बीस एक्टिविटी में पार्ट लेना है। यानी कि पंद्रह से बीस एक्टिविटी मतलब महीने में दस दिन अभी भी नहीं कर रहे हो आप, बीस दिन कर रहे हो, फुल टाइम की बात कर रहा हूँ। और अगर आप पार्ट टाइम कर रहे हो तो महीने में आठ से दस एक्टिविटी करना है, हफ्ते में कम से कम दो से तीन करना है। अगर हम ये भी नहीं कर रहे फिर it is neither full time nor part time, it is just no time, है ना। बट हाँ, अगर आपके पास इतना ही समय है तो फिर हमें बड़ी बड़ी एक्सपेक्टेशन नहीं करनी चाहिए कि हाँ यार ये बिजनेस में हम मलेशिया भी जाएँगे, हम लाखों रुपए भी कमाएँगे, हमें टाइटल रिकग्निशन मिलेगा। वो तभी होगा जब हम समर्पण करेंगे, जब हम कमिटमेंट करेंगे, जब हम आ, सारे पैरामीटर्स को पूर्ण करेंगे। क्योंकि सक्सेस जो है, सक्सेस की कीमत होती है, चाहे वो फिजिकल कमिटमेंट हो, चाहे वो एक्शन हो, चाहे वो लर्निंग्स हो, नॉलेज हो, स्किल्स हो। तो जब तक हम उसकी कीमत को नहीं पे करेंगे मेंटली, इमोशनली, फिजिकली, तब तक वो हमें मिलेगा नहीं। तो we need to have some strategy, we need to have some action plan, और एक्शन भी करना है। जैसे मैंने बहुत लोगों का जब वॉरियर प्रोग्राम का फॉलोअप किया तो जो लोग अच्छा कर रहे हैं, जिनके पास रिजल्ट आ रहे हैं, तो वो महीने में पंद्रह एंड अबव एक्टिविटी कर रहे हैं। जो लोग कह रहे हैं नहीं साहब अंदर से आवाज नहीं आ रही, मन नहीं कर रहा, कुछ हो नहीं रहा, वो बात नहीं रही, सब नेगेटिव है, तो उनका जब हम एक्शन प्लान देखते हैं तो महीने में मुश्किल से दो से तीन चार एक्टिविटी कर रहे हैं, उससे बड़ी सक्सेस तो नहीं आने वाली। ये important. Check your physical commitment. अब ये जो जूम है हमारा, ये सब चीजें जो है, ये ट्रेनिंग के लिए अच्छी है, नॉलेज के लिए अच्छी है। हम सब लोग पूरे भारत में से बैठे हुए हैं, अपने अपने घरों में बैठे हैं और हम सुन रहे हैं, तो ये अच्छा है। मगर इससे क्लोजिंग नहीं होती, अवेयरनेस होती है, क्लोजिंग नहीं होती। फेसबुक से हम पोस्ट करते हैं, अवेयरनेस होती है, लोग देखते हैं हाँ यार ये भी कंपनी है, ये भी लोग काम कर रहे हैं। व्हाट्सएप पे ऑफर आते हैं, हम व्हाट्सएप पे फॉरवर्ड कर देते हैं, अवेयरनेस होती है। मगर जब तक हम जाके ग्राउंड पे लोगों को प्रेजेंटेशन नहीं करेंगे, उनके जो सवाल हैं उनको रिजॉल्व नहीं करेंगे, सेल्स को क्लोज नहीं करेंगे, पैसा लेके उनके ऑर्डर को पंच नहीं करेंगे, तब तक वो क्लोज नहीं होगा। तो ये इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, तो ये चार पॉइंट है इसमें कि हमें कैसे फोकस रखना है, हमें, हमने क्यों स्टार्ट किया उसको हमेशा ध्यान रखना है, उसको सामने रखना है। हमने लाइफ में अपनी ब्लेसिंग्स को काउंट करना है, सॉरोज को नहीं काउंट करना है। हमें अपनी स्ट्रैटेजी और एक्शन प्लान बनाना है और उस पर खूब सारा एक्शन करना है, तभी हम कामयाब हो पाएंगे। कई लोग के साथ क्या होता है, वो हमेशा पास्ट मेमोरीज में रहते हैं। अरे मैं तो ये करता था, अरे मैंने तो ये कर दिया, अरे मैं तो जिस दिन मैं उठ जाऊंगा उस दिन देखना। वो जिस दिन से कुछ नहीं होता, क्योंकि हर दिन एक समय गुजर रहा है, हर दिन एक, एक अपॉर्चुनिटी, अगर हमने उस दिन का फायदा उठा लिया तो अपॉर्चुनिटी अवेल्ड है, और उस दिन का हमने फायदा नहीं उठाना तो अपॉर्चुनिटी मिस्ड है, है ना। क्योंकि आज कल का दिन आज नहीं आएगा, आज का दिन कल नहीं आएगा। हर दिन एक नई सूर्य उदय के साथ और सूर्य अस्त तक एक पूरा हमें मौका देता है कि भाई आपके पास एक पूरा 24 घंटे हैं, इसमें से कम से कम अगर 8-10 घंटे आप उपयोग कर लो अपने सपनों, अपने मंजिल को पूरा करने के लिए, तो बहुत बेहतर है। पास्ट गुड और बैड is history, है ना। तो अच्छा है बुरा है हिस्ट्री है, उससे लर्निंग्स लेके आनी चाहिए। मैंने बहुत साल पहले जब एनएलपी का कोर्स किया था, न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग का, तो उसमें एक कोर्स था टाइमलाइन थेरेपी का, एक हिप्नोथेरेपी का था जो मैंने किया था। तो टाइमलाइन थेरेपी बोलती है कि भाई पास से आप इमोशन लेके मत आइए, लर्निंग्स लेके आइए। जैसे कई लोगों को देखा ना, जब वो किसी पास्ट के बारे में सोचते हैं तो रोने लग जाते हैं या फोबिया उनको हो जाता है, क्योंकि वो बैड मेमोरी उनके फाइल सिस्टम में रखी हुई है। तो हमें ये ध्यान करना है, पास्ट गुड और बैड is history. अभी इंपॉर्टेंट क्या है, प्रेजेंट। क्योंकि इसको देखिए कितना सुंदर वर्ड है, प्रेजेंट का मतलब गिफ्ट भी होता है और वर्तमान भी बोलते हैं। तो वर्तमान is a gift, क्योंकि कल को यही हमारा फ्यूचर बनेगा और जब हम मुड़ के देखेंगे तो यही हमारा पास्ट बनेगा। तो ये प्रेजेंट जो हमारे पास रोज 8-10 घंटे हैं, इसको हम जितना बेहतरीन तरीके से यूज करें अब आगे बढ़ने के लिए तो बहुत बेहतर है। दूसरा, कई बार बहुत सारे लोगों के साथ होता है, हमारे साथ सबके साथ होता है कि हमने पास्ट में बहुत अच्छा किया, हो सकता है अच्छा नहीं हो रहा आज, कई लोगों का पास्ट में अच्छा नहीं हो रहा था, आज बहुत अच्छा हो रहा है। Life is a circle, life is a cycle. जैसे मैं, अ, मेरा जो अकल्ट साइंसेज में एस्ट्रोलॉजी और इनमें भी बड़ा इंटरेस्ट है, मेरा हॉबी है मेरा। तो ये होता है कि भाई पहले लोग 120 साल तक जीते थे ना, हमने सुना है कि भाई पहले, मैं भी हमारे, अ, घर के पास भी दो लेडीज को मैं थे जब हम छोटे थे, तो वो भी 100 साल एंड अबव थी। यानी कि आज से अगर 100 साल पहले की बात करें हम तो लोग 120 साल ऐसे कुछ जीते होंगे। जापान में तो अभी भी एक जगह है जहां पर, अ, लोग 100 साल से ऊपर जीते हैं, बट वो किस तरीके से डिसिप्लिन से जीते हैं, मेरे ख्याल से वो शहर इकिगाई ऐसा कुछ वर्ड है जहाँ तक मैं ध्यान आ रहा है, तो 120 साल तक जीते थे, तो उनके जीवन में सारी दशाएँ आ जाती थी, अच्छा बुरा सब हो जाता था। मगर आज के है एवरेज एज सत्तर पिछहत्तर मैक्सिमम अस्सी के आसपास रहती है, तो तीन चार दशाएँ होती है वो उसकी, शुरू में अच्छी होगी तो अच्छा हो गया, बुरी होगी तो बुरा हो गया। सो हमें ये ध्यान करना है कि अगर हमने पास्ट में अच्छा किया, अगर हम वही एक्शन, वही थॉट प्रोसेस उसको फिर से इंप्लीमेंट करेंगे, हम फिर से रिजल्ट प्रस्तुत कर देंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अगर आज हम मायूस हैं, आज हमें लग रहा नहीं यार कुछ नहीं हो रहा, तो हमें केवल वो देखना है कि यार जिस महीने मैंने अपना बेस्ट परफॉर्मेंस किया, जिस महीने मैंने बहुत अच्छे रिजल्ट्स लिए, है ना, लाइफ के किसी भी क्षेत्र में, अगर उस वक्त मैंने क्या किया, मेरी क्या स्ट्रेटजी थी, मेरा क्या एक्शन प्लान था, मेरा क्या मोटिवेशन था, है ना, उस टाइम मैंने क्या किया, अगर मैं उसी को डुप्लीकेट करूँ, उसी को रेप्लिकेट करूँ, तो मैं फिर से कर सकता हूँ। This is how it goes. गलतियों को दोहराएँगे तो गलतियाँ हो जाएँगी, अच्छी चीजों को दोहराएँगे तो अच्छे रिजल्ट आएँगे। तो if you have done it before you can do it again, ये हमें अपने अंदर रखना चाहिए। दूसरा, हम नए लोगों को प्रेजेंटेशन करते हैं, नए लोगों को बोलते हैं आप आइए, देखिए हमारा बिजनेस देखिए, आप कल को आपके पास भी गाड़ी होगी, आपके पास भी घर होगा, आप भी देश विदेश घूमेंगे, ये सब होगा। जब हम एक नए व्यक्ति को जो अभी बिजनेस में नहीं है उसको हम ये होप और ये बिलीफ देते हैं, तो जो लोग पुराने हैं उनके पास तो ऑलरेडी नॉलेज है, स्किल है, है ना। तो ऐसा तो नहीं है कि मेरे को खुद तो बिलीफ नहीं है कि ये न, खुद तो बिलीफ नहीं है कि ये नहीं होगा, होगा, तो मैं दूसरे को कैसे दे सकता हूँ? और अगर मैं सच्चाई से दूसरे वाले को, व्यक्ति को होप और बिलीफ दे रहा हूँ, तो फिर मैं तो कर ही सकता हूँ ना। तो सिंपल सा पॉइंट है, if the new person has the opportunity to change life, why not us? हम क्यों नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं। दूसरा, we don't drive vehicle looking in the rear view mirror. मैं फिर बोलूँगा, इसलिए कारों में, गाड़ियों में बड़ा आगे वाला शीशा बड़ा होता है क्योंकि फ्यूचर बड़ा है, और पीछे का जो शीशा होता है वो छोटा सा होता है, है ना। तो हम, हम गाड़ी को पीछे रियर व्यू मिरर में देख के नहीं चलाते, हम उसको आगे देख के चलाते हैं क्योंकि आगे बड़ी स्क्रीन है, बड़ी है। तो पास की मेमोरी से लर्निंग लेनी है और समझना है, गलतियों को समझना है, उनको दोहराना नहीं है, अच्छी चीजों को इंप्लीमेंट करना है, आगे की ओर बढ़ना है। आगे हमेशा हर दिन एक नया सवेरा है। आ, हर दिन को जिसको हम वेस्ट कर देते हैं वो दिन लौट के नहीं आता, और उस दिन की जो अपॉर्चुनिटी हमारे पास थी वो हमारी बेकार हो जाती। Just hope no action. कई लोगों को मैं बोलता हूँ, वो कहते हैं अरे भाई हम तो पड़े हुए हैं, पानी में पड़ा पड़ा हुआ पत्थर भी हरा हो जाता है, तो एक दिन हम भी हरे हो जाएँगे। ऐसा नहीं होता। पड़े जिंदगी में या तो हम बढ़ते हैं या हम सड़ते हैं। Either we grow in life और we decay, we don't remain the same. Just hope no action. एक दिन कुछ होगा, ऐसा नहीं होगा। कर्म के बिना तो कुछ नहीं होगा, है ना। और We are the engine of our team, not passenger. हम एक इंजन है, हम एक ड्राइविंग फोर्स है। हमें वजन नहीं बढ़ाना गाड़ी का चढ़ के, हमें गाड़ी को आगे बढ़ के ड्राइव करना। फ्रंट व्हील ड्राइव गाड़ी हमारी है, यस, जो अपनी टीम को आगे लेके जाएगी। लोग आपको, लोग हमको देखते हैं, है ना, और हमको और आपको देखते हैं लोग, हमें वो हमारा मोटिवेशन देखते हैं। तो हमें लीडर की यही बात है। कई बार लीडर डरा हुआ भी होता है। जब आप आर्मी में होते हैं, जब अटैक करने जाते हैं या डिफेंड करने जाते हैं या आतंकवादी को पकड़ने जाते हैं, तो कर्नल भी साथ में होते हैं। ऐसा नहीं कर्नल को गोली का डर नहीं होगा, कर्नल को भी गोली का डर होगा, मगर वो आगे बढ़ता है क्योंकि उसको पता है कि भाई ठीक है, रिस्क तो है, बट अपनी टीम के लिए तो मुझे तो और आगे फ्रंट फुट पे खेलना है, है ना। ऐसा तो नहीं होगा, ऐसा कोई लीडर जो खुद दब दब के भाग जाए, जो छुप के भाग जाए, तो उसकी टीम थोड़ी फॉलो करेगी। ये इंपॉर्टेंट है। So we are the engine, हम एक ड्राइविंग फोर्स है, हमें आगे बढ़ाना है। कोई तो कर रहा होगा, कोई तो करेगा, आज सेमिनार है, कोई तो गेस्ट ला रहा होगा, नहीं वो कोई मैं क्यों नहीं, ये इंपॉर्टेंट है। Sales lie lie at the door step of the prospect. मैं फिर बोलूंगा, सक्सेस हमारे कंफर्ट जोन के बाहर है। घर में अच्छा लगता है, सर्दी का मौसम है, रजाई में बैठना अच्छा लगता है, चाय पीने अच्छा लगता है, पकौड़े खाना अच्छा लगता है, बट उससे सेल्स नहीं आएगी, फ्यूचर बिल्ड नहीं होगा, बिजनेस बिल्ड नहीं होगा, सक्सेस नहीं मिलेगी। ये इंपॉर्टेंट है। जो जितना अनकंफर्टेबल होगा लाइफ में, वो उतनी ही बड़ी सक्सेस जो है अपनी पाएगा। We have to be productive, not active. बहुत सारी एक्टिविटी ऐसी होती हैं जहां पर हम लगाते हैं पर हमें रिजल्ट नहीं होता। जैसे मैं कई बार बोलता हूं कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, वो एक एक व्यक्ति से मिलते हैं, एफर्ट तो बहुत हो रहा है। अब पूरे महीने में आपने दस एक्टिविटी, दस लोगों से मिले, दस बार करा, तो आपने एक घंटा जाने में, एक घंटा आने में, एक दो घंटा समझाने में आधा दिन खत्म कर दिया, मगर पूरे महीने में आप दस ही लोगों से मिले। उसमें क्या होता है कि एक्टिविटी तो बहुत हो गई, प्रोडक्टिविटी कम है। क्योंकि मेरा बार बार मानना है कि डायरेक्ट सेलिंग जो बिजनेस है लॉ ऑफ एवरेज का है। आप कितने लोगों को मिलते हो उसी के अनुसार पर परिणाम आते हैं। अगर हम इसी को दस एक्टिविटी को पांच पांच लोगों की एक्टिविटी कर दें तो पचास लोगों को हिट करते हैं। अगर इसी को हम दस दस लोगों की एक्टिविटी कर दें तो हम सौ लोगों को हिट करते हैं। तो ये बहुत बड़ा मेरा, अगर आप मैसेज बोले तो मैसेज है, it's a number game, it's law of average. दस से बात करेंगे थर्टी परसेंट रिजल्ट आया तो तीन से ऑर्डर आएगा, पचास से बात करेंगे थर्टी परसेंट रिजल्ट आएगा, ठीक है, तो पंद्रह के रिजल्ट आएंगे। सौ से बात करेंगे थर्टी परसेंट रिजल्ट आएगा तो तीस का आएगा। ये बहुत फर्क पड़ जाता है।
केवल हम एक ऐसे एक, एक हिरन है ना, उस हिरन को आप सड़क पे छोड़ दो ट्रैफिक के बीच में तो वो डर के घबरा के कभी इधर भागता है कभी उधर भागता है, या वो नहीं करना, फोकस, डिटरमिन्ड, आगे बढ़ना। जैसे मैं बार बार social media creates awareness but doesn't close business. Social media जो है अवेयरनेस के लिए बहुत अच्छा है, दुनिया को बताने के लिए बहुत अच्छा है, ट्रेनिंग के लिए बहुत अच्छा है, मगर सेल्स क्लोज होना बहुत मुश्किल है। सेल्स के लिए तो वन टू वन एफर्ट ही हम सबको करना जरूरी है। एक्सेप्टेंस वर्सेस एक्सपेक्टेशन है ना। बहुत लोगों को मैं, बहुत तो नहीं, मतलब देखो जो भी मैं बोल रहा हूँ जनरल बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं बहुत बार ऑब्जर्व करता रहता हूँ कि यार क्या हो रहा है, कोई कामयाब है तो क्यों है, कोई नहीं कामयाब है तो क्यों नहीं है। मैं बार बार मेरे दिमाग में एनालिसिस चलता रहता है। कुछ को मैं देखता हूँ कि वो उनका एक ग्रुप चल रहा है, बहुत अच्छा ग्रुप चल रहा है, बिजनेस अच्छा हो रहा है, मगर वो कह रहे कि यार ये तो मैंने बिल्ड किया, अब दूसरा तो मेरी अपलाइन की जिम्मेदारी, जब तक मेरी अपलाइन काम मुझे सपोर्ट नहीं करेगी तब तक मैं काम नहीं करूंगा। अब इससे क्या हो रहा है कि वो अपनी डाउन डाउनलाइन को भी सपोर्ट नहीं कर रहा है, क्योंकि वो कह रहा है मेरी अपलाइन जब मेरे दूसरे ग्रुप को बिल्ड करेगी तो मैं अपने ग्रुप में, तो आप भी तो वही कर रहे हो। अगर आपकी अपलाइन आपको सपोर्ट नहीं कर पा रही तो आप भी तो अपनी डाउनलाइन को सपोर्ट नहीं कर रहे हो ना। तो ये गलत मानसिकता है। ये बिजनेस ट्राइपॉड पे चार ग्रुप का है, मगर कम से कम दो ग्रुप हमें जरूर बिल्ड करने चाहिए। और अगर हमारी जिंदगी किसी और के हाथ में है, यस, कोई और काम करेगा तो हमारी जिंदगी बदलेगी, कोई और काम करेगा तो मेरे बच्चों को, मेरे बच्चों की फीस जाएगी, कोई और काम करेगा तो मैं गाड़ी घर ले पाऊंगा, तो फिर मेरे कंट्रोल में क्या है, है ना। और वो भी क्या पता किसी और के भरोसे बैठा हूं, है ना। जैसे वो मांझी वाली पिक्चर आपने देखी थी, जिन्होंने पहाड़ काट के सड़क बनाई, तो उन्होंने बोला भाई भगवान के भरोसे मत बैठो, क्या आपका भगवान आपके भरोसे बैठा हो। यस, सो ये बहुत जरूरी है, जिंदगी हमारी है, किसका इंतजार करते हो, मुट्ठी में रेत से फिसल जाएगी, क्यों हैरान रहते हो, या ये इंपॉर्टेंट है। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि हमें जो हमारी बड़ी टीम होती है उस पर ज्यादा हमें ध्यान देना होता है। कई लोग दूसरी ये गलती करते हैं कि जो उनकी बड़ी टीम होती है, जब एक बार तो बहुत मेहनत करते हैं उसको टीम को बनाने में, उस टीम के पीछे दौड़ेंगे, भागेंगे, खूब समय देंगे, फिर उनको ध्यान आता है यार मेरे को तो दूसरी टीम भी बिल्ड करनी है। अब वो गलती क्या करते हैं कि पहली वाली टीम को बिल्कुल ही समय देना बंद कर देते हैं <coughs> कि भैया मैंने तो बहुत कर दिया, और फिर दूसरी में समय लगाते हैं। अब जो पहली टीम वाले लोग होते हैं उनको लगता है यार ये बंदा पहले तो मेरे साथ बहुत अच्छे चलता था, खूब मेहनत करता, अब नहीं करता।
तो वो भी डिसअपॉइंट हो जाते हैं। ऐसे नहीं करना, मल्टीटास्किंग करना है। हमें कैलेंडर बनाना है कि भाई अगर मेरे पास सात दिन में काम करता हूं तो मैं चार दिन दूंगा पुरानी टीम को, तीन दूंगा नई टीम बिल्ड करने में। और हफ्ते में एक दिन जरूर रखिए जहां पर आप पर्सनल प्रोस्पेक्टिंग करें, पर्सनल प्लान। ये कोई सेल्फिश होना नहीं है। अगर आप पर्सनल प्लान करेंगे, यस, कई लोग बोलते हैं सर मेरा तो एक ही ग्रुप चल रहा है, मैं तो उसी में लगाता हूं, वही मुझे बुलाते रहते हैं, इनकम आती नहीं। अरे देखो सर मेरा तो टर्नओवर इतना है। अभी बल्कि हमने कंपनी से रिक्वेस्ट किया है कि जो आपका हेल्थ चार्ट है उसमें लेफ्ट का रिक्रूटमेंट और राइट, आपका लेफ्ट का सेल और राइट का सेल भी नजर आए, क्योंकि कई लोग बोलते हैं अरे मेरे तो देखिए दस लाख का बिजनेस हो रहा है, मुझे तो इनकम नहीं आ रही, क्योंकि वहां पर ये नहीं दिख रहा है कि भैया लेफ्ट में तो आ रखा है नौ लाख अस्सी हजार, राइट में तो बीस हजार आ रखा है। तो अभी हेल्थ चार्ट में कुछ टाइम के बाद आपको नजर आएगा लेफ्ट सेल कितना है और राइट सेल कितना है, ताकि व्यक्ति को पता लग जाए कि भाई मैं कर क्या रहा हूं। अगर मेरा दस लाख का बिजनेस आ रहा है, नौ लाख नब्बे हजार तो एक ही लाख से आ रहा है, दूसरी लाख का है, है ना। सो हमें दोनों ग्रुप को मेंटेन करना है, दोनों लोगों के साथ रहना है। मैक्सिमम टाइम बड़ी लेग लेगी, आपको लगता है अरे यार ये तो इसमें तो मेहनत करके कुछ बच नहीं रहा। देखिए बड़ी लेग की बैलेंसिंग से ही इनकम होती है, वो स्तंभ है आपका, वो एक पिलर है आपका, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मल्टीटास्किंग करना है, टाइम को कैलेंडर को बनाना है। तीन दिन मेन लेग में दीजिए, तीन लीग वीक लेग में दीजिए, एक दिन अपने लिए। मैं आपको गारंटी करता हूं अगर आप हफ्ते में एक दिन अपनी प्रोस्पेक्टिंग के लिए निकालेंगे, आपकी इनकम हमेशा बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि वो एक वो जो ज्वाइनिंग आप पर्सनल एफर्ट से लाते हैं उसे तो आप कहीं भी डाल सकते हैं ना। आप किसी भी व्यक्ति को जो आपकी टीम में मेहनत कर रहा है, आपको लगता है कि यार ये मेहनत तो बहुत कर रहा है, सक्सेसफुल नहीं हो पा रहा, अगर आपके पास पर्सनल रिक्रूटमेंट होता है तो आप उनको सपोर्ट कर सकते हैं ना। इसलिए धारा के हिसाब से नहीं बहना, हमें जो है अपना डायरेक्शन बनाना, ये इंपॉर्टेंट बहुत है। कई लोगों को देखते हैं कि एक वर्ड होता है फीडबैक, है ना, जैसे अभी मिस्टर बाबा भी वो डायमंड टीम का कर रहे हैं, तो वहां पे भी मैंने फीडबैक देखा। फीडबैक का मतलब लोगों को लगता है कि भैया नेगेटिविटी ही बोलनी है, क्या क्या नहीं हो रहा यही बोल। फीडबैक का मतलब होता है, feedback always starts with positive, कि भाई ये सब अच्छा है, ये सब अच्छा है और इसको इंप्रूव करना है। मतलब कुछ लोगों को लगता नहीं फीडबैक का मतलब तो भाई साहब जो कमी नहीं है वो भी बोलना है। तो कई लोगों को हम देखते हैं कि वो हमेशा कंप्लेनिंग, कन्फ्रंटिंग मोड में रहते हैं, हमेशा लड़ने के, झगड़ने के मोड में। जब भी आप उन्हें फोन करते हो, अरे कुछ कर लो, आपको ऐसी ऐसी बातें सुनाते हैं, आपका भी मोटिवेशन <laughs> डाउन हो जाता है। ऐसे नहीं होता। अपलाइन हो, डाउनलाइन हो, कंपनी हो, हम सबको मोटिवेशन चाहिए होता है। नेगेटिविटी हम सबको, आ, हमारी एनर्जी को सक करती है ना। ये जीवन में दो तरह के लोग होते हैं, एनर्जी बूस्टर, एनर्जी सकर। किसी से बात करके लगता है यार क्या एनर्जी देता है बंदा, किसी को बात करके लगता है यार सारी एनर्जी खींच लेता है बंदा, है? तो हमें खुद तो पहली बात कंट्रोल क्या है, दूसरे को तो हम कंट्रोल नहीं कर सकते, खुद को कर सकते हैं कि हम एनर्जी बूस्टर बने सबके लिए। कई लोग अपनी डाउनलाइन को तो बड़े पॉजिटिव रहते हैं, मगर अपलाइन जैसे ही अपलाइन का फोन आता है सारा <laughs> जहर उगल देते हैं, वो बेचारा अपलाइन का भी मोटिवेशन डाउन हो जाता है। तो अपलाइन को डंपिंग ग्राउंड ना समझे, है ना। मोटिवेशन रहे, अच्छा रहे, सबको अच्छा रहता है। कई लोगों को मैं देखता हूँ हमेशा कहते हैं बस इस बार तो सब मेरा पचास हजार का बिजनेस है, बस मैं पांच लाख का कर लूंगा। ऐसे नहीं होता। स्टेप्स हमेशा स्टेप्स पे, स्टेप्स जो होंगे सॉलिड फाउंडेशन लेके आगे जाएगा। अगर एक बार हम किसी तरीके से साम दाम दंड भेद करके बड़ा बिजनेस क्रिएट भी कर लेते हैं, फिर वो वापस नीचे आया था अगर उसके नीचे बेस नहीं है। ये बुनियाद होना बहुत जरूरी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। और when you are stuck, जब आपको लगे कुछ नहीं हो रहा, जब आपको लग रहा है यार मुश्किल समय है जीवन का, याद रखिए, रिमेंबर गुड और bad times both will pass. अच्छा समय बुरा समय सब गुजर जाता है, यादें रह जाती हैं, मगर अच्छा टाइम अच्छे परिणाम देता है, बुरा समय हमें लर्निंग्स देता है। और यह अच्छा है, बुरा समय अच्छा समय अच्छा समय बुरा समय, तो साइक्लिक है। कुछ nothing is permanent in life, हर चीज मोमेंट्री है, है ना। ये चाहिए कि hard work, focus, commitment, perseverance, यानी कि never day never say die attitude, grit, grit मतलब जिद, uh, कि कुछ भी हो जाए छोड़ूंगा नहीं अपना ग्राउंड। यही सॉल्यूशन है हर प्रॉब्लम के। स्ट्रेटेजी कई लोगों के दिमाग में बहुत होती है पर वो ग्राउंड पे नहीं उतरती। अरे ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, इधर जाऊंगा, उधर जाऊंगा, इधर से आ मेरी ज्वाइनिंग आ रही है, उधर से ज्वाइनिंग आ रही है, बस देखो क्या होता है, मगर वो स्ट्रेटेजी माइंड से ग्राउंड पे नहीं उतरती। या बोलते हैं कि hard work defeats talent, hard work defeats talent when talent is not working hard. Hard work defeats talent when talent is not working hard. कि टैलेंट तो बहुत लोगों में है, अगर वो हार्ड वर्क ना करे तो उनके मुकाबले वो लोग कामयाब हो जाते हैं। अब आप तेंदुलकर का टैलेंट या किसी, आ, किसी बड़े खिलाड़ी का टैलेंट बहुत होता है, मगर एक एम एस धोनी सक्सेसफुल कप्तान बन जाता है, क्योंकि धोनी की कैप्टनसी तो इतनी वो नहीं है। ये यस, धोनी की कैप्टन, धोनी जो है बैट्समैन तो बहुत कलात्मक नहीं था ना, शॉट बड़े उल्टे सीधे मारते थे मगर रिजल्ट प्रोड्यूस करते थे, है ना। तो स्ट्रेटेजी को माइंड से ग्राउंड पे करना है, ये इंपॉर्टेंट है।
कई लोगों को लगता है अरे यार मैं घर से जाऊंगा तो मेरा पैसा खर्च होगा, मेरा पेट्रोल खर्च होगा, किसी को चाय पिला दी वो उसको भी गिनते हैं, अरे सर वहां बैठा था तीन सौ रुपये खर्च हो गए, अरे वहां गया था पेट्रोल खर्च हो गया। अरे ये सब इन्वेस्टमेंट है, ये खर्चे नहीं है, दोनों में फर्क है। These are your expenses. अपनी बैलेंस शीट बनाइए तो उसमें लिखिए कि भाई ये मेरा खर्चा एक्सपेंस है, सबका साथ होता है। ऐसे तो हर व्यक्ति घर में बैठा रहेगा, हर व्यक्ति घर में बैठा रहेगा तो परिणाम कहां से लेगा? या मैं फिर बोलूंगा, मेरा ये, मेरा जो समझ लीजिए आप तेईस साल का एक्सपीरियंस हो गया, बाईस साल का, self prospecting will always create new opportunities. अगर हम सब लोग पर्सनल प्रोस्पेक्टिंग करना शुरू कर दें, हम सब के पास नई ज्वाइनिंग आएगी, वो नई ज्वाइनिंग को हम कहीं पर भी अपनी डाल लेंगे, खुद भी सक्सेसफुल हो जाएंगे, लोगों को भी सक्सेसफुल हो जाएंगे। हम किस, कोई तो कर रहा होगा, कोई तो कर रहा होगा, इस भावना से बाहर निकल के हमको आगे बढ़ना है। मलेशिया का ट्रिप बहुत लोग इसके क्वालिफाई कर रहे हैं, बहुत लोग आसपास हैं, बहुत लोगों ने उम्मीद ही छोड़ दी, और बहुत लोगों मतलब पचास हजार बोनस पॉइंट लेफ्ट और राइट, एक एक लाख का बिजनेस टीम से करना है। और मैंने फिर बोला कि ये जो है ये बोनस है, ये मकसद नहीं है। अब कोई पावर बोनस करता है, मैं और मैं जो इनकम बता रहा हूँ सिंगल बिजनेस सेंटर पे है, ट्राईपॉड पे ये फिफ्टी टू हंड्रेड परसेंट बढ़ जाती है, तो सिंगल बिजनेस सेंटर बोल रहा हूँ कि जो पावर बोनस करता है वो बारह से पंद्रह हजार रुपए कमाता है। अगर हम बारह से पंद्रह हजार भी नहीं कमा रहे, सिंगल बिजनेस सेंटर बोलूंगा फिर बोलूंगा, तो फिर हम कर क्या रहे हैं? काहे का मलेशिया, वहां जाके कुछ खर्च खर्चने को भी तो चाहिए। अगर हम कार बोनस कमा रहे हैं चालीस पचास हजार सिंगल बिजनेस सेंटर पे, ट्राईपॉड पे करेंगे तो सत्तर अस्सी हजार हो जाएगा। अगर हम इतना भी नहीं कर रहे, चालीस पचास हजार में घर अच्छे से चल जाता है, मतलब जो घर के खर्चे हैं वो अच्छे से चल जाते हैं। यस, तो होना चाहिए ना। हाउस बोनस मतलब साठ से अस्सी हजार सिंगल बिजनेस सेंटर पे, ट्राईपॉड पे लाख से सवा लाख डेढ़ लाख हो जाता है। ये है, ये हमारे मकसद होने चाहिए। और छह महीने का समय है, अभी भी तीन महीने का है, मतलब तीन, चलो दो रह गए, कोई बात नहीं, ये तो नंबर गेम है, तो मैथमेटिक्स है। और इस दौरान, इस दौरान हम अपने बिजनेस को खड़ा कर लें, अपनी टीम को बना लें, ताकि जिंदगी में ट्रिप्स वगैरह, ये गिफ्ट विफ्ट कमीशन, ये सारे हमारे जो हैं परमानेंट हो जाए, एक मलेशिया नहीं। ये इंपॉर्टेंट है। तो कई लोगों को मैं देखता हूँ महीने के बाद ही हाथ छोड़ दिए उन्होंने, नहीं होगा मुझसे, नहीं होगा। घर से बाहर निकलेंगे, काम करेंगे, बिल्कुल होगा, क्यों नहीं होगा, ये इंपॉर्टेंट है। सो मेरा आखिरी में वही फॉर्मूला है फ्रेंड्स, जो भी बिजनेस करना चाहते हो उसको ब्रेक करो, कितनी ज्वाइनिंग चाहिए, कितनी ओल्ड काउंट चाहिए, यस, उसके बाद उस ज्वाइनिंग के लिए क्या मेरी स्ट्रेटजी है, मेरी टीम में कितने प्लान होने चाहिए, कितनी हेल्थ वर्कशॉप होनी चाहिए, कितनी ब्यूटी वर्कशॉप होनी चाहिए, फिर मेरा कैलेंडर होना चाहिए कि मैं महीने में दस दिन काम करूंगा, पंद्रह दिन काम करूंगा, बीस दिन काम करूंगा, ये मेरा कैलेंडर होना चाहिए। अगर इनपुट कैलेंडर में खाली है तो आउटकम भी खाली रहेगा, है ना। ये तो सब आईने के समान है। हम इस बिजनेस की इज्जत करेंगे, ये बिजनेस हमारी इज्जत करेगा, हम इस बिजनेस को समय देंगे, ये हमको समय देगा, ये इंपॉर्टेंट। तो मजे की बात क्या है, हम सबको सब कुछ पता है। मजे की बात क्या है कि हम सबको पता है क्या करने से काम होगा, क्या ना करने से काम नहीं होगा, हमें क्या-क्या करना चाहिए, हमें सबको पता है। बस केवल ये बात है कि अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकल के जो करना है उसे कर दें, <clears throat> जो कड़वी दवाई है उस कड़वी दवाई को पी लें, है ना, तभी जीवन में मिठाइयां आएंगी। तो मुझे ही कहना है, तो मैं चाहूंगा चैट में आप लिखें आज आपने कौन सा पॉइंट आपने गांठ बांध ली है कि भाई ये तो मैं आज की मेरी लर्निंग है सुबह सुबह की, ये मेरे अंदर कमी है, हम सबके अंदर कमी है, हमें औरों में नहीं ढूंढनी, खुद में ढूंढनी है। ये मेरे अंदर एक वीकनेस है, इसको मुझे रिजॉल्व करना है, <clears throat> इसको मुझे सॉल्व करना है। और डेफिनेटली जैसे ही मैं इस कड़ी को खोलूंगा, जैसे ही मैं इस ताले को खोलूंगा, मेरी सफलता जो है आगे की ओर बढ़ेगी। तो मैं चाहूंगा चैट में आप लिखें <clears throat> या आप अनम्यूट होके, अ, बोलना चाहें तो भी बोल सकते हैं, क्योंकि आज काफ़ी लोग सेमिनार में भी, अ, बिजी हैं, तो हम इसको ज़्यादा लंबा नहीं रखेंगे। मैंने अनम्यूट का ऑप्शन भी दे दिया, अगर बोलना चाहें। <clears throat> जी जी बुलबुली जी, आप कुछ बोलना चाह रहे हैं? आ, बुलबुल जी बोले मन के हारे हारे, मन के जीते जीत, डायरेक्ट सेलिंग है, number of, number of game है, नंबर गेम है। बिल्कुल, ये बिल्कुल बुलबुल जी ने बिल्कुल सही बोला। गौरव जी बोल रहे हैं पर्सनल रिक्रूटमेंट, मैं फिर बोलूंगा गांठ बांध लो, हफ्ते में एक दिन, ये कोई सेल्फिश होना नहीं है, हफ्ते में एक दिन अपने लिए निकालो, आपकी सफलता कोई नहीं रोक सकता। अ, कैलाश कुड़ियाल जी, आप कुछ शेयर करना चाहते हैं सर?
जी सर नमस्कार।
जी सर, नमस्कार सर।
पूरी अंतरात्मा खोल दी सर आज, बहुत मजा आ गया सर आज के सेशन में, सब कुछ आ गया सर, कुछ चीज बताने की एक शब्द नहीं है sir.
अच्छा, बहुत बहुत
Personal recruitment is must, बहुत जरूरी है सर ये। नॉट अपलाइन बार बार यही आता है कि मेरे ऊपर कोई नहीं है, मैं ही सबके अपलाइन हूँ, बस मुझे ही करना है जो कुछ करना, चाहे वो मेरी लेफ्ट है चाहे राइट है, पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी मुझे लेनी है।
बिल्कुल, हाँ बिल्कुल।
मेरे को बहुत अच्छी चीज लगी सर ये आज।
वही ऐसा देखो, दूसरे के भरोसे कब तक बैठेंगे, वही है ना कि आपका भगवान भी हमारे भरोसे बैठा है।
नहीं सर, जी।
<laughs>
और दो पॉइंट और सीखे, सीखे सर, मैं आज तक सुनता आ रहा हूँ कि इसकी हवा निकल गई, लेकिन हवा निकल का जो मेथड आपने बॉल वाला बताया कि बिना हवा वाली बॉल बिल्कुल फेंक, और एक पीछे देखने वाला शीशा और आगे।